हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्टडी इक्यानवे में स्वागत है। और आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Secularism, ठीक, धर्मनिरपेक्षता। बहुत ही रोचक विषय है। हाल ही के समय में फ्रांस की घटनाएं या कहिए भारत के संदर्भ में भी कई बार ऐसी बातें हुई हैं, जैसे कि ये शब्द को संविधान से हटा देना चाहिए, है ना। तो इन सब के कारण ये और रोचक हो जाता है। यदि हम सिविल सर्विस के लिए बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि यूपीएससी दो हज़ार उन्नीस, ठीक, या यूपीपीसीएस दो हज़ार बीस में सीधे इससे क्वेश्चन बने हुए हैं। और वो क्वेश्चन की मांग ये है कि आपको, उस क्वेश्चन की मांग ये है कि आपको Secularism का बेसिक कॉन्सेप्ट या बहुत आधारभूत अवधारणा की समझ हो, है ना। कोई किताब या किसी सॉरी किताब करो किसी गाइड से रटी हुई समझ से नहीं होगा। जब आपको उसका पूरा बैकग्राउंड, ठीक है, उसकी डिबेट्स पता होंगी, तभी ये सवाल हल होंगे। तो चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले तो पढ़ेंगे क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे धर्मनिरपेक्षता होती क्या है, फिर पढ़ेंगे इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, आखिर धर्मनिरपेक्षता का कॉन्सेप्ट आया कैसे। फिर हम समझेंगे भारतीय संदर्भ में कि धर्म भारतीय धर्मनिरपेक्षता पश्चिम के जो मॉडल है उससे कैसे अलग है। फिर क्या हम वास्तविक से धर्मनिरपेक्ष राज्य हैं, ठीक है। कई बार ऐसा कई लोगों ने सवाल उठाया कि भारत एक भारत में धर्मनिरपेक्षता नहीं है, या कई तरह के ऐसे मुद्दे हैं जो सोचने को मजबूर कर देते हैं। तो आइए उन सब में चर्चा करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात होती है क्या हम कि धर्मनिरपेक्षता क्या है, है ना, Secularism क्या है, धर्मनिरपेक्षता क्या है, ठीक है। तो देखिए अभी मैंने धर्मनिरपेक्षता शब्द यूज किया है, ठीक है, राज्य नहीं लगाया। याद रखिएगा अभी मैंने इसमें राज्य शब्द नहीं बोला, ठीक है, ये अंतर समझिएगा अभी आप। तो <coughs> धर्मनिरपेक्षता का मतलब होता है कि धर्म से अलग, है ना, या ये कह सकते हैं कि धर्म का प्रभाव ना हो, धर्म का प्रभाव ना हो, धर्म का प्रभाव प्रभाव ना हो, है ना। अभी बहुत मैं कोई बहुत किताबी डेफिनेशन नहीं बता रहा, आपके अंदर भी एक समझ विकसित करनी है, इसके लिए बहुत शुरुआत से चल रहा हूँ। और मैं ये मान के चल रहा हूँ अभी कि जो मेरे पढ़ रहे हैं उन्हें कुछ नहीं आता, ठीक। तो धर्मनिरपेक्षता का क्या मतलब होता है, धर्म से अलग, है ना, जिसपे धर्म का प्रभाव ना हो, अर्थात धर्म से कोई जुड़ाव ना हो, ये होती है धर्मनिरपेक्षता। यदि अब धर्मनिरपेक्षता समझ में आ गई क्या है, धर्म से अलग या धर्म का प्रभाव ना हो, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, ठीक है, कि धर्म ठीक। अब सवाल उठता है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य क्या होगा, धर्मनिरपेक्ष राज्य क्या होगा? तो आप कह दोगे कि ऐसा राज्य ऐसा राज्य जो धर्म से अलग हो, ऐसा राज्य जो धर्म से प्रभावित ना हो, जो धर्म से प्रभावित ना हो, ठीक है, जो धर्म से प्रभावित ना हो, है ना, अर्थात धर्म अलग हो, ये जैसे धर्म है, ठीक है, और ये राज्य है, दोनों अलग अलग हों। बात समझ में आई? तो धर्मनिरपेक्ष राज्य क्या है, सेक्युलर स्टेट क्या है? ऐसा राज्य जो धर्म से प्रभावित ना हो या धर्म से पूर्णतः खुद को अलग रखे। अर्थात मेरा कहने का ये मतलब है कि राज्य में जो भी गतिविधि हो रही है, वो प्रशासनिक गतिविधि हो, संवैधानिक गतिविधि हो, जो भी गतिविधियां हो रही हो, न्यायिक गतिविधियां हो, कार्यपालिका की गतिविधियां हो, वो सभी गतिविधियां कहीं भी किससे संबंधित ना हो, वो कहीं भी राज्य से सॉरी धर्म से संबंधित ना हो, धर्म से बिल्कुल अलग हो, उस पर धर्म का कोई प्रभाव ना हो। अब आप कहोगे कि आपने पहले तो केवल धर्मनिरपेक्षता बताया था, अब राज्य बता रहे हो, तो आप सोचिए कि क्या एक व्यक्ति भी धर्मनिरपेक्ष हो सकता है? हो सकता है। यदि व्यक्ति का धर्म से कोई संबंध ना हो तो वो आप कह सकते हो कि धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति है। अब मान लो मैं कहूँ कि जब मैं पढ़ाई करता हूँ तो मेरा धर्म से कोई संबंध नहीं है ना, तो मैं कहूँगा कि मैं पढ़ाई के समय धर्मनिरपेक्ष रहता हूँ, है ना। या मैं कहूँगा कि जब मैं आप लोगों को पढ़ा रहा होता हूँ तो उस समय मैं एक धर्मनिरपेक्ष एटीट्यूड रखता हूँ, अर्थात मेरा जो व्यवहार होगा वो धर्मनिरपेक्ष होगा। मैं नहीं देखूंगा कि मुझसे पढ़ने वाला बच्चा किस धर्म का है किस धर्म का नहीं है, मेरे ऊपर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, अर्थात मैं धर्म से बिल्कुल अलग होकर पढ़ाता हूँ, ठीक है। उस समय कोई भी धर्म आएगा मैं उसकी आलोचना करूंगा, वो चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, ठीक। तो आप क्या कहोगे कि मैं एक धर्मनिरपेक्ष टीचर हूँ, है ना। तो आप समझ में आया कि धर्मनिरपेक्ष क्या होता है। धर्मनिरपेक्ष का संबंध वो है जो धर्म से अलग हो। एक धर्मनिरपेक्ष बिजनेसमैन, एक धर्मनिरपेक्ष अधिकारी, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य, एक धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति, सब हो सकते हैं, है ना। अब इसी तरह एक और बन सकता है धर्मनिरपेक्ष नैतिकता। तो अब मन में आपके सवाल आ रहा होगा ये क्या होगी? तो ऐसी नैतिकता जो धर्म पे आधारित ना हो। देखिए दो तरह की नैतिकता होती है, एक धर्म पे आधारित नैतिकता, एक धर्मनिरपेक्ष नैतिकता। धर्म में आधारित नैतिकता वो होती है जो यह कहती है कि जो जो धर्म में सही लिखा है, है ना। अब हर धर्म अलग अलग है, हिंदू धर्म अलग, ईसाई धर्म अलग, मुस्लिम धर्म अलग, ठीक है। तो जो अब मान लीजिए मुस्लिम धर्म के संदर्भ में बात करेंगे तो जो मुस्लिम धर्म में सही लिखा है वो नैतिकता होगी, जो उसमें गलत लिखा है वो अनैतिक होगा। तो ये क्या है? ये एक धर्म पे आधारित नैतिकता है। उसी तरह अगर मान लीजिए कि सनातन धर्म पे आधारित नैतिकता हो सकती है, है ना। और एक हो सकता है इन सबसे इतर, अर्थात उस नैतिकता पे धर्म का कोई प्रभाव नहीं है। जैसे कि हमें पेड़ों को बचाना चाहिए या हमें पर्यावरण की रक्षा करनी चाहिए। ये मान लीजिए मेरी नैतिकता है, मैं ऐसा मानता हूँ, लेकिन ये किसी धर्म से प्रभावित नहीं है, है ना, ये किसी धर्म से नहीं, मैं वैज्ञानिक रूप से ये जानता हूँ कि पेड़ पौधे हमारे लिए अच्छे हैं, इस कारण मैं ये नैतिकता मानता हूँ, ना कि मैं भगवान से डर के कारण। तो ये क्या होगी, क्योंकि मेरे अंदर भगवान का डर नहीं है जिसके कारण मैं ये नैतिकता मान रहा हूँ, मैं विज्ञान के कारण नैतिकता मान रहा हूँ। अर्थात मेरी नैतिकता का आधार कोई धर्म या कोई ईश्वर नहीं है, कोई ऐसी सत्ता नहीं है जो पारलौकिक हो, जबकि वो विज्ञान है। तो इसे क्या कहेंगे, धर्म निरपेक्ष नैतिकता। तो मेरी बात आपको समझ में आ गई। तो हमने बहुत सरल शब्दों से समझ लिया कि धर्मनिरपेक्ष राज्य क्या होता है और धर्मनिरपेक्षता क्या होती है। हमने दोनों बातों को अच्छे से समझा हुआ, ये दोनों बातों में अंतर है, ठीक है। हम लोग नॉर्मली, मैंने आपको बेसिक समझाया कि धर्मनिरपेक्षता क्या होती है। अगर आपको वो चीज़ समझ में आ गई तो अब आप राज्य, व्यक्ति, अधिकारी, संस्था, जैसे मैं कह दूं कि मेरी एक संस्था है स्टडी नाइन्टी वन, ठीक, और ये धर्मनिरपेक्ष संस्था है, तो इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब होगा ना कि ये संस्था किसी भी तरह के धर्म के आधार पे कोई भेदभाव नहीं करती, इसमें कोई भी जुड़े उसके धर्म से हमें कोई मतलब नहीं है। तो आप कह सकते हो कि स्टडी नाइन्टी वन क्या है? स्टडी नाइन्टी वन एक धर्मनिरपेक्ष संस्था है, है ना। <clears throat> यहाँ आ जाइए आप, किसी की आपको कोई भगवान की फोटो नहीं दिखेगी, या कोई भी यहाँ का एम्प्लॉय होगा उसके साथ हम धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेंगे, कोई भी छात्र होगा धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेंगे। तो समझ में आया क्या होता है धर्मनिरपेक्ष? मुझे उम्मीद है कि आप समझ में आ गया होगा। सवाल ये उठता है कि ये कहानी कहाँ से शुरू हुई, बड़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ठीक है, और मज़ा भी आपको आएगा। तो चलिए इस सिलसिले को शुरू करते हैं कि कहाँ से शुरू हुआ, शुरुआत कहाँ से हुई इसकी, ठीक है। तो याद रखिए कि जो पहले स्टेट होता था, राज्य, जो पहले राज्य होता था उस पे धर्म का प्रभाव होता था, ठीक है। देखिए धर्म मतलब समझ लीजिए, मूलतः हम लोग जो बात करते हैं ना, जो सब कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं हम लोग, ये सब कहीं ना कहीं यूरोप के कॉन्सेप्ट हैं, है ना। तो उसी संदर्भ में पढ़ते हैं तो वहीं के उदाहरण आएंगे, तो उसको देख के आप थोड़ी इमोशनल या कुछ और ना सोचने लगिएगा। तो धर्म क्या था? चर्च का प्रभाव था, जो चर्च कह देता था वही होता था, है ना। तो राजा को क्या करना पड़ता था? राजा को पोप की पूरी बात माननी पड़ती थी। बात समझ आ रही? तो धर्म क्या हो गया था? धर्म बहुत प्रभावशाली हो गया था। जैसे आपको वेटिकन सिटी पढ़ा है ना, उसका प्रभाव था। तो तो क्या धर्म का राजा पे प्रभाव होता था, अर्थात सारी नीतियां कैसी बनती थी? जैसा चर्च चाहे। और ये क्यों बनती थी, सवाल ये है भाई। राजा क्यों मानता था धर्म की बात? राजा तो शक्तिशाली था, लेकिन राजा को एक कहानी सुना दी गई थी। राजा क्या, जनता को भी, ठीक है, राजा या जनता को एक कहानी सुना दी गई थी। वो कहानी आप भी सुनिए, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों राजा या जनता चर्च की बात मानते थे, जबकि चर्च उनका बहुत शोषण करता था। वो कहानी ये है उस कहानी को सुनिए क्या है, उसी कहानी से आपको क्लियर हो जाएगा कि बैकग्राउंड क्या है, ठीक है। वो कहानी ईसाई धर्म ग्रंथ में ही लिखी है, ठीक है, और पोप थे जो पोप सुनाया करते थे, ठीक है। और याद रखिएगा उस समय सामान्य लोग बाइबिल नहीं पढ़ा करते थे, क्योंकि ठीक है, तो सामान्य लोग क्योंकि सामान्य भाषा में नहीं लिखी थी बाइबल, तो सामान्य भाषा से पहुंच के बाहर थी। जैसे आज मान लीजिए शुद्ध संस्कृत में जो वेद लिखे होंगे वो आप लोग नहीं पढ़ते होंगे, है ना, तो वैसे ही बाइबल भी नहीं पढ़ते होंगे। तो ये कहा जाता था कि उसको पढ़ो मत, चर्च के जो पोप हैं वही जो बता देंगे समझ लो बस। तो चर्च के पोप बताते थे। और <clears throat> कहानी ये थी कि ईश्वर ने, अब सुनिएगा कहानी क्या है, ईश्वर ने दो व्यक्ति बनाए, एक का नाम था आदम और ईव, ठीक है, ये दो इंसान बनाए, सबसे पहले इंसान, और इन दोनों इंसानों को स्वर्ग में, स्वर्ग के उद्यान में, ठीक है, स्वर्ग के उद्यान में छोड़ दिया कि भाई लो घूमो फिरो, ठीक है। तो ईश्वर ने दो इंसान बनाए, आदम एंड ईव, और इनको स्वर्ग उद्यान में छोड़ दिया। साथ में ये भी कहा कि स्वर्ग के जो जो बगीचा है वहाँ का कोई पौधा या मतलब कोई फल मत तोड़ना, उनको मना कर दिया ईश्वर ने जाते समय बना के कि देखो तुम स्वर्ग में घूम रहे हो लेकिन यहाँ कोई बगीचे में फल मत तोड़ना। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने फल को तोड़ दिया, इन्होंने फल को तोड़ दिया, ठीक है। सवाल समझ रहे हैं ना आप? और जब फल तोड़ा ईश्वर नाराज हो गया इनसे। क्या हुआ, ईश्वर नाराज हुआ और कहा कि तुम लोगों ने क्या किया है, पाप, अब पाप किया है तुम लोगों ने, मेरी बात नहीं मानी तुम लोगों ने, तुमने पाप किया है और इसकी तुम्हें क्या मिलेगी, इसकी मिलेगी तुम्हें सजा। और सजा क्या थी, सजा ये थी कि अब तुम सब जाओ कहां पर, <clears throat> अब तुम सब जाओ धरती पे। अर्थात धरती क्या है, धरती तुम सबकी सजा के लिए एक जगह है। क्या जगह, जेल टाइप है। सजा क्या है <clears throat> कि धरती पे जाओ और अपने आप को अब सुधारो। क्या करो, सुधार करो। सवाल है कि सुधार होगा कैसे, है ना। ये भी कहा कि जब तुम सब सही हो जाओगे, या ये कहा कि कयामत का एक दिन आएगा, उस दिन मैं देखूंगा कि कौन सही है कौन गलत। जो गलत होगा उसको ख़त्म कर दूंगा और जो सही होगा फिर उसको कहाँ ले आऊँगा, स्वर्ग में ले आऊँगा, है ना। तो ये कहानी पूरी बनी। अब कहानी समझ में आई कि आदम और दो लोग थे, दो लोगों ने पाप किया, पाप की सजा के कारण उन्हें धरती में भेजा और कहा कि रिजल्ट आएगा तुम्हारा कयामत के दिन। और उस दिन फिर ईश्वर फिर देखेगा कि कौन कौन सुधर चुका है और जो नहीं सुधरा, ठीक, तो फिर उसको मार दिया जाएगा। तो कहने का ये मतलब है, इस कहानी का एक निहित है कि मनुष्य पाप करता है, है ना। मनुष्य क्या है, मनुष्य का स्वभाव है कि वो पाप करेगा, है ना, इसीलिए उसे सजा के तौर पे यहाँ पर रखा गया है। तो ये कहीं ना कहीं मनुष्य की एक नकारात्मक छवि प्रकट करता है कि मनुष्य को क्या हमेशा डंडे की नोक में रखना चाहिए, वो पापी है, ठीक। और सवाल ये था कि अब उसमें सुधार कैसे होगा, तो ये भी कहा कि सुनो, तुम्हें एक किताब भी बता देना है, बाइबल, ठीक, और इसमें सब लिखा है, इसमें सब लिखा है कि क्या क्या करोगे तो सही रहेगा और क्या क्या ना करोगे तो गलत रहेगा, है ना। अगर गलत किया तो फिर सजा मिलेगी, वरना सही करो। और ये किताब के बारे में सब कौन बताएगा तुम्हें? सब तुम्हें बताएगा चर्च, ठीक है। तो ये हुआ क्योंकि ये तो मनुष्य मूलतः पापी है, अब पापी है तो पापी करेगा, तो इसको समझाने के लिए तो चर्च हो गया। तो इस तरह एक कहानी बनाई। तभी क्या हुआ, अब इस कहानी का संदर्भ समझिएगा पूरा। इस कहानी इस कहानी का क्या संदर्भ हुआ कि मनुष्य पापी है, ठीक है, धरती में सुधार के लिए आया है, ठीक, समझ रहा है, धरती में सुधार के लिए आया है। और सुधार कैसे होगा? चर्च के बताए काम से, जैसे चर्च बताएगा, क्योंकि चर्च ही ऐसा है जो बाइबल की व्याख्या कर पाएगा। अर्थात चर्च क्या करेगा, चर्च सभी मनुष्यों को बाइबल के अनुसार जीवन जीना सिखाएगा। और साथ में ये भी समझिए, कहानी का जो मूल पार्ट है वो ये है कि मनुष्य कहाँ था, स्थायी निवासी कहाँ का था, मनुष्य स्थायी निवासी स्वर्ग का था, ठीक है। वो तो केवल धरती पे अस्थायी रूप से आया हुआ है, यहाँ उसका कोई जीवन नहीं है, ये तो अस्थायी है, घूमने आ गया मात्र। स्थायी कहाँ का निवासी है वो? स्थायी निवासी है वो स्वर्ग का, ईश्वर के पास का, है ना। तो सवाल ये उठता है कि आप बताइए, किसी जब मनुष्य का स्थायी निवास स्वर्ग है तो मनुष्य को जो सारे कर्म करने चाहिए, मनुष्य को जो सारा व्यवहार करना चाहिए, वो किसके आधार पे करना चाहिए? वो अपने स्थायी निवास स्थान के आधार पे करना चाहिए, ना कि इस आधार पर, सॉरी, ना कि धरती के आधार पे, है ना। क्योंकि और दूसरी बात ये भी कि चर्च का प्रभाव रहेगा, क्यों? क्योंकि उसको सुधारना भी है। तो ये सब एक बैकग्राउंड पे कहानी चल रही थी। उस कहानी का इसेंस समझ में आया? इसेंस ये है कि इसेंस ये है कि मनुष्य मूलतः, ठीक है, <coughs> स्वर्ग का प्राणी है, ठीक है, और धरती पे क्या करने आया है? केवल सुधार करने अपने पे। धरती में क्यों आया है? केवल सुधार करने को, ठीक है। और सुधार करके कहाँ चला जाएगा? फिर वापस स्वर्ग में चला जाएगा। लेकिन सुधार कब होगा? जब वो चर्च के अनुसार, अर्थात धर्म के अनुसार, बात मानेगा, ये था। और हर धर्म ने ऐसा अपने अपने समझ में व्याख्या की थी। तो इस तरह क्या हुआ, इस तरह धर्म का प्रभाव पूरे राजा व पूरी जनता में था। क्यों? क्योंकि चर्च कहता था कि यहीं सुधर जाओ वरना फिर भोगोगे, है ना। तो इस तरह उसने एक डर का भय पैदा सॉरी डर पैदा कर रखा था। सब कोई चर्च की बात मानते थे और चर्च बहुत ज़्यादा शोषण कर रहा था, है ना, चर्च शोषण कर रहा था। फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ भाई कि फिर दिमाग की बत्ती जल गई, है ना। अब ये कहानी बहुत लंबी है कि दिमाग की बत्ती कैसे जली। पुनर्जागरण काल इसी को कहते हैं, है ना। पुनर्जागरण का मतलब क्या है, जो इंसान सो गया था, है ना, सो गया था मतलब हर बात को धर्म के नाम पर स्वीकार कर लेता था, वो कुछ भी दिमाग नहीं लगाता था, केवल स्वीकार, जो कहा है अगर उसे ये कह दिया कि ऐसा धर्म में लिखा है तो चलो ठीक है फिर एक्सेप्ट है, वो चेक नहीं करता था, है ना। तो आप बात समझ में आई रही होगी आपको कि फिर आया पुनर्जागरण, है ना। पुनर्जागरण क्या हुआ, मनुष्य दोबारा जाग गया। जागने का मतलब ये था कि अब वो दिमाग यूज करने लगा, उससे आप कुछ भी कहोगे तो क्या करेगा, उसको तर्क में चेक करेगा, तर्क लगाएगा, क्या ये वास्तव में सही है। मतलब क्या तर्क मतलब क्या है, मनुष्य अब अपना दिमाग लगाने लगा, दिमाग की बत्ती जल गई, है ना। तो आप मेरी बात समझ आई, पुनर्जागरण क्या है। पुनर्जागरण वह काल है जिसमें मनुष्य अपनी बुद्धि का प्रयोग करने लगा, तर्क का प्रयोग करने लगा और हर बात को इसके अनुसार समझने लगा, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ होगा, देखिए अब धर्म में तो ये कहा था कि जो ब्रह्मांड है उसके केंद्र में पृथ्वी है, पर तर्क से क्या पता चला कि ब्रह्मांड के केंद्र में सूर्य है। कॉपरनिकस ने यही बताया। तो लोगों का दिमाग सनक गया और सोचा कि धर्म की बातें पूर्णतः सत्य नहीं है, अर्थात हमें धर्म को क्या आंख बंद करके नहीं मानना। तो इस तरह लोगों ने जब एक घटना देखी, दो घटना देखी और समझ गए कि जो धर्म है ना, और जो धर्म ये कहता है कि हम सारी बातें जानते हैं, हम सब कुछ तुम्हें समझा देंगे, सुधार देंगे, ये गलत है। अर्थात अब धर्म पे भरोसा कम होने लगा और ये बात स्पष्ट हो चुकी कि अब विज्ञान से जीवन चलेगा ना कि धर्म से। मेरी बात समझ आ रही? अब विज्ञान, विज्ञान मतलब तर्क, अब तर्क का महत्व हुआ, विज्ञान का महत्व हुआ, लोग समझ गए कि अब विज्ञान से चीजें होंगी, है ना। अब पहले क्या था, इसके पहले इसके पहले धर्म का बहुत प्रभाव था, ठीक है। जो भी नीति बनती थी उसके केंद्र में कौन होता था? ईश्वर, है ना, पारलौकिक ईश्वर। इस सत्ता का नहीं, यहां नहीं है वो, इसको बोलते हैं इहलौकिक और उस लोक को बोलते हैं पारलौकिक। मेरी बात समझिएगा, मैं बात कब की कर रहा हूं अभी मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, मैं बात कर रहा हूं कि पुनर्जागरण के पहले की। पुनर्जागरण के पहले क्या था? पुनर्जागरण के पहले था कि सारे ईश्वर को केंद्र में रखा जाता था। ईश्वर मतलब क्या था? पारलौकिक दुनिया, पारलौकिक दुनिया, ठीक। क्यों? मैंने आपको समझाया ना कि भाई ये समझा दिया था ना मनुष्य को कि तुम यहाँ के स्थायी निवासी नहीं हो, इसलिए यहाँ के लिए मत सोचो। ये तो चलो ठीक है, तुम अभी सत्तर अस्सी साल रह रहे हो, रहना तो जीवन भर वहां है, अनंत समय तक कहाँ रहना है? यहाँ पारलौकिक दुनिया में। तो भाई क्यों परेशान हो रहे हो? तुम्हें कहाँ के लिए सोचना है? परलोक के लिए। इसलिए तुम इहलोक के बारे में मत सोचो, इहलोक के बारे में मत सोचो, है ना। मतलब इस जीवन में तुम्हें कितना भी कष्ट है भोग लो, और जो चर्च कह रहा है बस उसको मानना। चर्च यही बार बार डर पैदा कर रहा है कि तुम जो इस लोक में हो ना, इसको कैसे भी जो भी दुख है उसको भोग लो, है ना, उसको सह लो। क्यों? क्योंकि ये तो इहलोक का मैटर है यार, और कुछ समय का है, स्थायी थोड़ी है, अस्थायी है। बस तुम चर्च पे भरोसा रखो, चर्च जो बता रहा है उसको मानो, फिर तुम्हारा पारलौकिक जीवन बहुत शानदार होगा, है ना। लोग भी सोचते थे कि चलो यार सत्तर अस्सी साल की बात है, फिर तो हमेशा खुशी रहना है, है ना, बाइबल की सॉरी चर्च की बात मान लो। इस तरह चर्च करने लगा शोषण, और जब चर्च शोषण करने लगा, लोगों ने दिमाग लगाना चालू किया, फिर पुनर्जागरण आया, है ना, ये जो मैंने बताया आपको, फिर आया पुनर्जागरण, और पुनर्जागरण से दिमाग की बत्ती जल गई, दिमाग की बत्ती जलने में ही आया पुनर्जागरण, लोग जग गए। अब लोग सीधे भरोसा नहीं करते थे, पहले तर्क पे चेक करते थे, विज्ञान देखते थे कि विज्ञान पे है कि नहीं है। तो इस तरह आप कह सकते हो कि अब विज्ञान का महत्व बढ़ गया। अर्थात अब क्या हुआ, अब समझिए कहने का क्या मतलब है मेरा मेरा कहने का ये मतलब है कि जो जो भी राजा काम करता था, अभी है देखिए लोकतंत्र नहीं आया, अभी राजा ही है, लेकिन अब राजा क्या करता था, है ना, राजा कहिए या किसी को भी कहिए, ठीक है, राजा या जनता किसी को मानिए, तो अब वो क्या करने लगा, अब राजा या जनता धर्म पे कम भरोसा करने लगी, और किस में करने लगी ज़्यादा भरोसा, विज्ञान में, ठीक है। अर्थात क्या हुआ, अब राज्य, मेरी बात समझिए अगर, ठीक है, ये है जैसे मान लो, जैसे मान लो ये राज्य है, है ना, और अब राज्य से क्या हुआ, धर्म दूर जाने लगा, ठीक है, राज्य से धर्म दूर जाने लगा और क्या पास आने लगा, विज्ञान, है ना। इस तरह क्या हुआ, मेरी बात समझ आ रही, जब लोगों को यह समझ में आ गया कि भाई कि लोगों को जब यह समझ में आ गया कि राज्य से धर्म को भगाओ, ठीक, और क्या करो, विज्ञान को लाओ। ये हो गया है ना, क्योंकि हम समझ गए अब कि विज्ञान ही है जो है। तो इस तरह क्या हुआ, इस तरह हमें यह समझ में आ गया कि जो पारलौकिक वाली बात थी ना, पारलौकिक बात तो गलत है, हमें इहलोक को सुंदर करना है, है ना, अर्थात हमें अपने इस जन्म को सुंदर करना है, जो हमें सत्तर अस्सी साल मिला ना, इसी को अच्छा करो, पारलौकिक के चक्कर में इहलोक मत बर्बाद करो, ठीक है। तो कुछ ऐसी कॉन्सेप्ट आया और यही हुआ क्या, अब राज्य का क्या करेगा, अब राज्य क्या करेगा, धर्म से खुद को दूर कर लेगा। वो कहेगा कि अब धर्म के आधार पे हम नीतियां नहीं बनाएंगे। अब किसके आधार पे हम नीतियां बनाएंगे, विज्ञान के आधार पे व तर्क के आधार पे, है ना। हम विज्ञान के आधार पे नियम बनाएंगे अब, ना कि धर्म के आधार पे। धर्म में कुछ भी लिखा हो वो हर व्यक्ति का अपना मैटर है। अब राज्य वो नीतियां बनाएगा जो विज्ञान पे आधार होगा। और राज्य का अब क्या उद्देश्य हो गया, अब राज्य का उद्देश्य हो गया मानव कल्याण, अर्थात अब मानव का कल्याण करना हमारा उद्देश्य है, ना कि मानव का शोषण करना। पहले क्या होता था, पहले तो राज्य ये सोचता था ना कि ईश्वर का हमें बात माननी है और ईश्वर के लिए हमें सारा काम करना है, हमें कोई ऐसा काम नहीं कर देना जिससे हमारा ईश्वर नाराज हो जाए। देखा था कि चर्च का कितना प्रभाव रहता था, लेकिन अब क्या हुआ, अब ये हुआ कि भाई ईश्वर ईश्वर छोड़ो, अब हमें जो भी नीतियां बनानी है उसका केंद्र मानव होना चाहिए, मानव कल्याण होना चाहिए। और हमने ये डिसाइड कर लिया कि अब हम जो भी नीति बनाएंगे वो धर्म से निरपेक्ष होंगी, जबकि विज्ञान के सापेक्ष होंगी, अर्थात हम विज्ञान की तरफ चले गए। तो आप कह सकते हो कि धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब होता है ऐसा राज्य जो धर्म से तो दूर हो पर अपना काम विज्ञान के अनुसार करे। विज्ञान मतलब तर्क के अनुसार, दिमाग के अनुसार, हर चीज़ को पहले चेक करे फिर माने, है ना, ऐसे नहीं आंखें बंद करके मान ले। मेरा कहने का ये मतलब है, विज्ञान का मतलब भौतिक विज्ञान, और ये बहुत छोटे शब्दों में समझ लेना। विज्ञान का मतलब होता है पहले देखो फिर विश्वास करो, पहले इस्तेमाल नहीं, पहले देखो फिर विश्वास करो, ठीक है। तो इस तरह आपको समझ में आ गया होगा कि धर्मनिरपेक्ष कहाँ से आया। धर्मनिरपेक्ष आया जब राज्य पे धर्म का प्रभाव कम हुआ और फिर राज्य ने खुद को समझा और समझा कि अब हमें मानव के कल्याण के लिए नीतियां बनानी है, ना कि पारलौकिक सत्ता के लिए। तो इस तरह आप कह सकते हो फिर एक बार कि धर्मनिरपेक्षता सॉरी धर्मनिरपेक्ष राज्य क्या है। धर्मनिरपेक्ष राज्य वो है जो इहलोक पे आधारित नीतियां बनाता है, अर्थात इस लोक के आधार पे नियम बनाता है, नीतियां बनाता है, कानून बनाता है या व्यवहार करता है, है ना, ना कि पारलौकिक आधार पे। जैसे कुछ राज्य आज भी धर्मनिरपेक्ष नहीं है, क्यों? ईश्वर के खिलाफ बुराई की उसे फांसी दे दी, क्यों? क्योंकि तुमने ईश्वर के खिलाफ बोला है, अर्थात तुम्हें सजा भी मिलेगी, तुम सबको भी हमारे बर्बाद करोगे, है ना। इसीलिए जो धार्मिक राज्य होते हैं वो क्या करते हैं, जैसा धर्म में लिखा है वो करो, ईश्वर के खिलाफ बोलोगे तुरंत फांसी हो जाएगी। लेकिन धर्मनिरपेक्ष में ऐसा नहीं होता।
अब जैसे मैं कहूं कि एक व्यक्ति धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति है, या मैंने जैसे ही कहा था स्टडी इक्यानवे एक धर्मनिरपेक्ष संस्था है, तो इसका क्या मतलब है? इसका यह मतलब हुआ कि यह संस्था विज्ञान के आधार पर काम करेगी, है ना। हम ये देखेंगे कि विज्ञान क्या कहता है उसके आधार पर काम करेंगे, अर्थात तर्क के आधार पर करेंगे, ना कि हम धर्म के आधार पर यह संस्था को चलाएंगे। ठीक, तो मैंने आपको पूरी बातों को समझाने की कोशिश की कि धर्मनिरपेक्षता क्या होती है, धर्मनिरपेक्ष राज्य क्या होता है। अब एक सवाल आपसे है कि धर्मनिरपेक्ष समाज क्या होगा। अगर मैं कहूँ एक सेकुलर स्टेट तो ठीक है, सेकुलर पर्सन भी बता दिया, लेकिन एक सेकुलर सोसाइटी क्या होगी, जरा इसको सोचिए और मुझे कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि आप एक सेकुलर सोसाइटी से क्या समझते हैं और क्या भारत एक सेकुलर सोसाइटी है। आगे दिमाग लगाइए, सोचिए, ठीक है। चलिए हम अगला कदम चलते हैं, कहाँ, फायदे। क्या धर्मनिरपेक्षता के फायदे हैं, है ना। तो सबसे बड़ी फायदा क्या, पहली बात तो ये कंफर्म हो गया ना कि धर्मनिरपेक्षता का मतलब है कि राज्य का अपना कोई अब धर्म नहीं होगा, राज्य धर्म से अलग होकर नीतियां बनाएगा, ठीक है, धर्म का उस पर कोई प्रभाव नहीं होगा, ये मतलब है। पहले क्या होते थे, पहले राज्य के अपने धर्म होते थे, आज भी कई राज्यों में है, सऊदी अरब, पाकिस्तान, है ना। तो ये क्या है, ये धर्म के आधार पर काम करते हैं। इनका क्या उद्देश्य है कि हमें पारलौकिक सत्ता के लिए जीवन करना है, लेकिन हमारा जो धर्मनिरपेक्ष राज्य है वो क्या करते हैं, इहलौकिक सत्ता के लिए करना है। तो चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं फायदे। तो सबसे पहला क्या फायदा है कि इससे तार्किक कानून बनेंगे और नीतिगत दक्षता आएगी। मेरा कहने का ये मतलब है, जब मान लीजिए आपके देश के कानून बन रहे हैं और उन कानून का आधार क्या है, उन कानून का आधार महत्तम मानव कल्याण है। उन कानून का आधार क्या है, उन कानून का आधार तार्किक वाद विवाद है, ना कि कोई धार्मिक किताब है या धार्मिक कोई संकल्पना है, है ना। अब मान लीजिए कि जैसे मान लीजिए पोलियो के लिए कानून बनाना, पोलियो के संदर्भ में, तो हम क्या, हम कोई तर्क, है ना, पोलियो हो गया या मान लीजिए कोरोना के लिए कोई कानून बनाना है, तो ऐसा तो है नहीं कि हम इसको क्या करेंगे, हम इसके लिए कोई भी जब नियम बना रहे होंगे तो उसके संदर्भ में हम विज्ञान को पूरे महत्व देंगे, ना कि किसी तरह के धर्म को, है ना, कि धर्म में क्या लिखा था कि कोई वायरस का प्रकोप आए तो क्या करना पड़ेगा, ऐसा नहीं। हम क्या करेंगे, हम इसका आधार विज्ञान को बनाएंगे, तो हम वैज्ञानिक विधि से काम करेंगे, वैज्ञानिक जांच पड़ताल करेंगे और उसी के आधार पर हम नियम बनाएंगे। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि जब आप विज्ञान के आधार पर कानून बनाओगे या तार्किक वाद विवाद करके कानून बनाओगे, तो जितना ज़्यादा वाद विवाद होगा, कुछ तुम बोलोगे कुछ हम बोलेंगे, तो उतना ही ज़्यादा तो कानून क्या होगा, अच्छा बनेगा, है ना। तो क्या होगा फिर, कानून जब अच्छा बनेगा तो तार्किक कानून, ये कहने का मेरा, और जिस देश में जितने अच्छे कानून होंगे वो देश उतना ही आगे चलेगा, क्योंकि वो कानून के अनुसार ही देश चलता है ना। इसी को कहा मैंने नीतिगत दक्षता भी एक ही शब्द है। जब नीतियाँ मानव कल्याण के उद्देश्य से बनेंगी, ना कि कोई पारलौकिक सत्ता के कल्याण से, है ना, तो वो कानून या वो नीतियाँ बहुत शानदार होंगी। साथ में ये देखिए कि इससे राष्ट्रीय एकता व अखंडता भी बढ़ेगी।
अब मान लीजिए कोई एक देश है, उसमें कई धर्म के लोग रह रहे हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए राज्य किसी एक धर्म का पक्ष लेने लगेगा या एक धर्म की तरफ मतलब झुक जाएगा, एक धर्म के अनुसार नीतियां बनाने लगेगा, तो क्या अन्य धर्म उससे नाराज हो जाएंगे या उसके खिलाफ हो जाएंगे? तो क्या होगा, राष्ट्रीय अखंडता या एकता की भावना कमजोर होगी, है ना। अब मान लो जैसे भारत है, भारत में कईयों तरह के धर्म हैं, क्योंकि राज्य क्या करता है, राज्य इन धर्म से सब अपने आप को अलग रखता है, है ना। तो देखिए सब धर्म अपने आपस में मिलकर चल रहे हैं, है ना। मेरी बात समझ में आ रही? तो इस तरह हम ये भी कह सकते हैं कि क्या हो सकता है, जब एक धर्मनिरपेक्ष राज्य होता है तो वहाँ राष्ट्रीय एकता व अखंडता होती है, क्योंकि सारे धर्म के लोगों को उस राज्य से लगाव रहेगा। किसी को ये नहीं लगेगा कि भाई हमारे धर्म के खिलाफ काम किया जा रहा है, बाकी किसी एक धर्म को समर्थन दिया जा रहा है। मेरी बात समझ में आ रही? फिर इसका वही उदाहरण है कि मान लो एक घर है और एक घर में दो भाई हैं और कोई भी काम किया जाता है, मान लो बड़े भाई से पूछ के किया जाता है, बड़े भाई के अनुकूल किया जाता है, है ना, और छोटे भाई को हमेशा अलग रखा जाता है। तो एक समय छोटा भाई क्या है, घर के खिलाफ विद्रोह कर सकता है, ठीक। क्यों? क्योंकि उसे ये लगेगा कि इस घर में मेरा तो कुछ है ही नहीं, है ना। तो इस तरह क्या होगा, इसी तरह एक देश में कई समुदाय रह रहे हैं, धार्मिक समुदाय। यदि किसी एक धार्मिक समुदाय को महत्व दिया जाएगा तो अन्य धार्मिक समुदाय क्या एक अलग देश की मांग नहीं करेंगे? करेंगे, बिल्कुल करेंगे। या वो क्या करेंगे, उसी देश में विद्रोह कर देंगे तो हिंसक घटनाएं होंगी, तो ये भी हो सकता है। तो किसी एक राज्य अगर धर्मनिरपेक्ष राज्य है और खासकर यदि वो राज्य में धार्मिक विविधता है, तो फिर वहाँ राष्ट्रीय एकता व अखंडता के लिए ये बहुत जरूरी हो जाता है कि वो धर्मनिरपेक्षता को फॉलो करे। फिर अगला है आंतरिक सुरक्षा, अर्थात देश की सीमा के अंदर भी सुरक्षा रहेगी। सुरक्षा भाई आंतरिक खतरा कब पैदा होता है? जब कोई अंदर से शत्रु पैदा हो। अंदर से शत्रु कब पैदा होगा? जो देश से नाराज हो, है ना। ना अब मान लो कुछ लोग इसलिए भी नाराज हो सकते हैं ना कि हमारे धर्म की उतना महत्व नहीं दिया जा रहा। यूरोप में कई देशों में आप देखिए कि इसी आधार पर तो हमला हुआ, आतंकवादी हमला। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि इस देश में हमारे धर्म का मजाक बनाया। बात समझ में आ रही? क्योंकि इस देश ने हमारे धर्म का मजाक बनाया इसलिए हम हमला कर दिए। अर्थात आंतरिक सुरक्षा पे सवाल है ना, आंतरिक सुरक्षा खतरे में रहेगी। लेकिन यदि मान लीजिए कोई देश है और वो सभी धर्मों को समान रूप से मान रहा है, तो सभी धर्म के लोगों को उससे लगाव होगा और शायद आंतरिक सुरक्षा मजबूत होगी। इस तरह आपको धार्मिक या सॉरी धर्मनिरपेक्ष के फायदे नजर आए। अब एक सवाल उठता है कि भारत और पंथ निरपेक्ष, भारत व पंथ निरपेक्ष, ठीक है, ये सवाल थोड़ी आपको अजीब से लगेगा, अभी तक धर्मनिरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष की बात कर रहे थे और अब क्यों पंथ निरपेक्ष शब्द की बात कर रहे हो? तो इसका कारण ये है कि धर्म और पंथ में अंतर है, ठीक है। क्योंकि अब हम भारत के संदर्भ में बात कर रहे हैं, चूंकि अब हम भारत के संदर्भ में बात कर रहे हैं तो अब एक बात ये समझ लें कि भारत में धर्म क्या है, पंथ क्या है। भारत में धर्म क्या है और पंथ क्या है, ठीक है। देखो पहले यूरोप समझ लेते हैं, ठीक है। यूरोप में धर्म का मतलब क्या होता है, रिलीजन, ठीक है, हिंदी बोलते हैं, ठीक है। और रिलीजन जो बना है वो बना है रेलिगेरे से, ठीक है, रेलिगेरे, ठीक है, जिसका मतलब होता है पुनः जोड़ना या दोबारा जोड़ना, है ना। तो इसका ये मतलब होता है कि रिलीजन मानव को और पारलौकिक सत्ता को दोबारा जोड़ रही है, है ना। आपको पता ही होगा आदम एंड ईव की कहानी सुनाई थी, पहले भी जुड़े थे लेकिन अलग कर दिया था ईश्वर ने, और फिर कौन जोड़ेगा अब? अब धर्म जोड़ेगा। तो धर्म वह संस्था है जो मानव को ईश्वर से पुनः जोड़ रही है, उसी को कहते हैं रेलिगेरे, ठीक है, पुनः जोड़ना, और उसी से बना है रिलीजन शब्द। तो मेरी बात समझ में आ गई क्या है यूरोप में? यूरोप में रिलीजन क्या है? यूरोप में रिलीजन का मतलब है वह संस्था जो मानव को ईश्वर से पुनः जोड़ रही है, क्लियर है ना। लेकिन भारत में ईश्वर से जोड़ने को कौन से कौन सा शब्द यूज करते हैं, है ना। भारत में धर्म शब्द नहीं यूज करते, भारत में पंथ शब्द यूज करते हैं, है ना। पंथ, शैव पंथ, वैष्णव पंथ, तो क्या है वैष्णव पंथ, हम लोग क्या यूज करते हैं, पंथ शब्द यूज करते हैं, है ना। इसीलिए हमने धर्म की जगह पंथ शब्द यूज किया, क्योंकि जो मतलब यूरोप में धर्म का था, अर्थात वह संस्था जो ईश्वर से जोड़ती है, वह संस्था भारत में पंथ के नाम से कहलाती है। भारत में तो धर्म का बहुत अलग मतलब है, ठीक है। आइए समझते हैं भारत में धर्म का क्या मतलब है। मैंने आपको बताया यूरोप में धर्म वह संस्था थी जो ईश्वर को मानव से या मानव को ईश्वर से जोड़ती थी, ठीक है। लेकिन भारत में वो संस्था पंथ है, है ना। तो इसलिए क्या हुआ, जो यूरोप का धर्म है वो बराबर भारत का पंथ। तो हम क्या कहेंगे भारत के संदर्भ में? भारत के संदर्भ में कहेंगे पंथ निरपेक्ष, क्लियर, ना कि क्या कहेंगे हम धर्म निरपेक्ष नहीं कहेंगे। अधर्म का मतलब बता दें भारत में क्या है। भारत में धर्म का मतलब होता है स्वकर्तव्य, है ना, यथार्थ अपने कर्तव्य। जैसे मैं कहूं कि एक छात्र धर्म मुझे जीना चाहिए, है ना, तो छात्र धर्म मतलब जो छात्र के कर्तव्य हैं। जैसे मैं कहूं वर्तमान में मुझे अध्यापक धर्म का पालन करना चाहिए, तो अध्यापक धर्म मतलब अध्यापक के कर्तव्य। जैसे आप कहोगे पितृ धर्म, है ना, पति धर्म, पत्नी धर्म, तो ये सब क्या है, उसके कर्तव्य, है ना। जैसे एक कहावत सुनी होगी आपने, एक सुना होगा राजधर्म, है ना, राजधर्म। राजधर्म क्या है? राजा के धर्म, अर्थात राजा के कर्तव्य। तो भारत में धर्म का मतलब कर्तव्य से है, अर्थात व्यक्ति को जो करना चाहिए। तो सवाल ये उठता है, क्या भारत में धर्मनिरपेक्ष यूज करोगे? अब मैं कह दूं कि मैं एक धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति हूं, तो इसका मतलब मैं अपने कर्तव्यों से विहीन हूं, अर्थात मैं अपने कर्तव्यों को नहीं मानूंगा। वैसे अगर मैं कह दूं कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो इसका क्या मतलब, भारत के कोई कर्तव्य ही नहीं रह गए, है ना, अर्थात डी पी एस पी पूरा बेकार हो गया उसका। तो इसका मतलब क्या हुआ, भारत एक पंथ निरपेक्ष है। मैं अपने आप को क्या कहूँगा, मैं एक पंथ निरपेक्ष व्यक्ति हूँ, ना कि धर्मनिरपेक्ष, ठीक। तो इस तरह इन दोनों शब्दों का आप अंतर समझिएगा, इंग्लिश में सेकुलर ही बोलते हैं, ठीक है। तो आपको मैंने ये बताया कि पंथ निरपेक्षता क्या होती है और धर्मनिरपेक्षता क्या होती है, दोनों एक है, लेकिन भारत में क्यों बोला जाता है। अब सवाल यह है कि भारतीय संविधान व धर्मनिरपेक्षता, कि भारत धर्मनिरपेक्ष है कि नहीं, है ना, अर्थात भारत पंथ निरपेक्ष है कि नहीं। तो शुरुआत करते हैं भारतीय संविधान से, है ना। देखिए, भारतीय संविधान में आर्टिकल सॉरी भारतीय संविधान में प्रस्तावना में हमने पंथ निरपेक्ष शब्द तो जोड़ा है, इसका मतलब हम पंथ निरपेक्ष हैं, है ना। बयालीसवें संशोधन से उन्नीस सौ छिहत्तर में हमने जोड़ दिया, लेकिन पहले भी ऐसे कई प्रावधान हैं जो स्पष्ट रूप से करते हैं कि हम धर्मनिरपेक्ष हैं। पहले भी जो प्रावधान है जो स्पष्ट रूप से कहते हैं कि हम धर्मनिरपेक्ष हैं। जैसे आप देखो, जैसे भारत की बात कर रहे हैं अब, ठीक है। तो पहला सवाल यह है कि क्या भारत पंथ निरपेक्ष है? तो आपको पता होना चाहिए भारत का क्या कोई विशेष धर्म है क्या, अर्थात भारत किसी एक धर्म के लोगों को वरीयता देता है क्या, या किसी किसी धर्म के लोगों को मतलब हीनता के भाव से देखता है क्या? नहीं ना। तो इस आधार पर कह सकते हो भारत का कोई विशेष राज्य धर्म नहीं है। ऐसा नहीं कि हमारे कोई राज्य का धर्म हो, राजधर्म नहीं, राज्य का धर्म, है ना। जैसे मान लीजिए सऊदी अरब का है, ठीक है, सभी ब्रुनई का है, लेकिन भारत का ऐसा कोई भी धर्म नहीं है भारत जिसको और झुका हो, या कहा जाए कि भारत की सारी नीतियां उस धर्म के अनुसार बनेगी, ऐसा तो नहीं है। तो एक स्पष्ट रूप से कह सकते हो कि भारत धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष है। फिर हमने बयालीसवें संशोधन के द्वारा, ठीक है, उन्नीस सौ छिहत्तर में प्रस्तावना में जोड़ दिया कि भारत एक पंथ निरपेक्ष है। साथ में देखिए, ऐसा नहीं कि उसी समय हो गया था, आर्टिकल चौदह, आर्टिकल चौदह क्या कहता है? सबके लिए समानता, है ना। चौदह से अठारह आप देखिए क्या है, आर्टिकल चौदह से अठारह जो है वो क्या कहते हैं, वो समानता के लिए कहते हैं ना, समानता का अधिकार, आर्टिकल चौदह से अठारह क्या है? समानता का अधिकार है। उसका कहने का ये क्या मतलब है कि हमारे लिए सभी नागरिक समान हैं और सभी नागरिकों को समानता का अधिकार भी प्राप्त है। अर्थात कोई नागरिक को अगर ये महसूस हो कि उसके साथ राज्य गलत कर रहा है तो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है और शिकायत कर सकता है और अपने अधिकार छीन सकता है। अर्थात भारतीय संविधान ने सभी नागरिकों को क्या कहा कि धर्म का कोई प्रभाव नहीं है, आप किसी भी धर्म के हो हमें फर्क नहीं पड़ता, हम धर्म के आधार पे कोई भेदभाव नहीं करेंगे। आर्टिकल पंद्रह में कहा यही धर्म के आधार पे नहीं, सोलह के आधार पे कहा किसी भी धर्म के आधार पे आपके साथ भेदभाव नहीं होगा, आप नौकरी पाओगे, है ना। तो इस तरह चौदह ने स्पष्ट कहा कि किसी नागरिक के साथ आप या कोई भी ऐसा कानून नहीं बना सकते जो कानून धर्म के आधार पर भेदभाव करता हो। ठीक, आप जानते हो कि भारत में सबको वोट देने का अधिकार है, सबको सरकार को चुनने का अधिकार है, सबको सरकार से सवाल पूछने का अधिकार है। ये सब क्या है? कोई भी आर टी आई दायर कर सकता है, सबको तो अधिकार है। कुछ कहा है क्या कि किसी विशेष धर्म के लोग ही आर टी आई दायर कर सकते हैं? कोई भी भारत में कहीं भी घूम सकता है, है ना। साथ में यह भी कहा है भारत में कि आप किसी भी धर्म की पूजा पाठ कर सकते हो, कोई रोक टोक नहीं है। तो इस तरह कहो कि भारत धर्मनिरपेक्ष है। साथ ही आप ये देखिए, है ना, तो इस तरह हम ये कह सकते हैं कि भारतीय संविधान ने भारत की धर्मनिरपेक्षता या पंथ निरपेक्षता के स्वरूप को डिसाइड किया है और उसको मजबूती प्रदान की है, है ना। तो इस तरह कह सकते हो कि भारतीय राज्य या भारतीय राज सॉरी भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य या एक पंथ निरपेक्ष राज्य है। ठीक है, अब इसमें कोई सवाल नहीं है ना, इसमें कोई सवाल नहीं है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है कि नहीं है, स्पष्ट है कि अब है। अगला सवाल जो आता है वो ये आता है कि हम पश्चिमी मॉडल से कैसे अलग हैं, है ना। फिर इसके बाद मैं बताऊंगा कि भारत में जो पंथ निरपेक्षता की दर्शन है अर्थात जो फिलॉसफी है वो क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि पश्चिम मॉडल में जो धर्मनिरपेक्ष है उससे भारत कैसे अलग है। तो देखिए जो पश्चिम मॉडल है ना, पहले उसकी बात कर लेते हैं। क्या पश्चिम मॉडल, पश्चिम मॉडल में क्या कहा जाता है कि जो धर्म है जो धर्म है वो राज्य से बिल्कुल दूर रहेगा, है ना। राज्य क्या है, राज्य धर्म से पूरी तरह से तटस्थ रहेंगे, है ना। अर्थात राज्य धर्म को लेकर कुछ भी नहीं काम करेगा, ना सकारात्मक ना नकारात्मक। ठीक, कहने का ये मतलब है कि राज्य अपना अलग है, राज्य का अपना अलग रास्ता है, राज्य का और धर्म का अपना अलग रास्ता है, दोनों पूरी तरह से अलग हैं। राज्य धर्म के मामले में कोई भी हस्तक्षेप नहीं करेगा, ठीक है, अर्थात न नकारात्मक हस्तक्षेप न सकारात्मक हस्तक्षेप। तो ये क्या है, इसका उदाहरण जैसे मान लीजिए फ्रांस, सबसे आदर्श उदाहरण है ना। जैसे आप देखिए कि फ्रांस में क्या है, फ्रांस में ये कानून है कि कोई भी मतलब जो विद्यार्थी है जो स्कूल आ रहा है वो किसी भी तरह का धार्मिक प्रतीक को नहीं पहनेगा, है ना। कोई भी ऐसा स्कूल जो फ्रांस द्वारा वित्त पोषित है वो धार्मिक प्रतीक नहीं पहनेगा, चाहे वो क्रॉस हो, चाहे वो पगड़ी हो, चाहे वो हिजाब हो। अर्थात क्या किया, राज्य ने कहा कि हम धर्म से बिल्कुल अलग रहेंगे, धर्म अलग है और राज्य अलग है। इसीलिए उसने कहा क्या कि हमारे यहाँ जो भी स्कूल में बच्चे पढ़ेंगे, जो भी सरकारी स्कूल में बच्चे पढ़ेंगे, वो कोई भी कोई भी धार्मिक प्रतीक नहीं पहन सकते। तो ये हो गया। दूसरा क्या है, भारत का मॉडल। नहीं, भारत का क्या मतलब, भारत का ही समझते हैं, ठीक है। भारत क्या करता है, भारत क्या कहता है कि भारत कहता है कि भाई हम धर्म को दूर नहीं भगा रहे, है ना, हम क्या करेंगे, हम सभी धर्म के लिए एक समान दृष्टिकोण रखेंगे, है ना, अर्थात सभी धर्मों के साथ एक सा व्यवहार। अब देखिए दोनों में बड़ा अंतर है, ठीक है। धभी सभी धर्मों के साथ एक साथ व्यवहार, एक सा व्यवहार, ठीक है, सभी धर्म के साथ एक सा व्यवहार, ठीक है, क्लियर। अर्थात क्या कहा भारत ने, भारत ने ये कहा कि हमारे पास जो धर्मनिरपेक्षता का मॉडल है वो ये है कि हम ये नहीं कहते कि भारत और धर्म का विरोध है, है ना, अर्थात राज्य का और धर्म का विरोध है, ये नहीं हम कह रहे। हम ये कह रहे हैं कि राज्य जो भी काम करेगा वो सभी धर्मों के लिए एक सा करेगा। यदि वो हज करवाएगा, हज यात्रा को महत्व देगा, तो वो कुंभ भी करवाएगा। देखिए हज और कुंभ दोनों क्या है, दोनों धार्मिक मुद्दे हैं, लेकिन दोनों भारत करवा रहा है कि नहीं करवा रहा? सरकारी वित्त से होता है, है ना, सार्वजनिक वित्त से होता है, टैक्स के पैसों से होता है। तो इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि भारत में जो पंथ निरपेक्षता या जो धर्म निरपेक्षता है वो पश्चिम मॉडल से अलग है। पश्चिम मॉडल ने क्या कहा था कि हम धर्म से दूर रहेंगे, जबकि भारत ने क्या कहा कि हम कोई भी कार्य करेंगे तो सभी धर्मों के लिए एक सा करेंगे। अब जैसे भारत है तो भारत में यह कानून बनाया जाएगा कि कोई भी अगर बच्चा स्कूल में पढ़ने आता है सरकारी स्कूल में, तो कोई भी धार्मिक प्रतीक पहने, हम किसी को नहीं मना करेंगे, है ना। यदि कोई क्रॉस लगा के पहन के आ रहा तो आए, कोई पगड़ी पहन के आ रहा हो आए, है ना, कोई धोती कुर्ता पहन के आ रहा हो तो आए, हम किसी को मना नहीं करेंगे। जबकि फ्रांस में उल्टा था कि यहाँ कोई पहन के नहीं आएगा या कोई प्रदर्शित नहीं करेगा, है ना। जबकि भारत क्या करेगा, भारत ये कहेगा कि हम अलग अलग नियम नहीं बनाएंगे, है ना। एक बात तो ये, साथ में हम ये भी नहीं कह रहे कि तुम अपनी धार्मिक गतिविधियों को ना फॉलो करो, है ना, पर हम एक सा दृष्टिकोण रखेंगे सभी धर्मों के लिए। अगर हम हज भी करवाएंगे तो हम कुंभ भी कराएंगे। अब यही दो अलग अलग मॉडल हैं, इसीलिए कहते हैं कि जो पश्चिम का धर्मनिरपेक्षता है वो नकारात्मक धर्मनिरपेक्षता है, अर्थात वो नकारात्मक दृष्टिकोण रखती है, वो दूर जाने का दृष्टिकोण रखती है। लेकिन जो भारतीय धर्मनिरपेक्षता है वो सकारात्मक दृष्टिकोण रखती है, अर्थात सभी धर्मों के साथ एक समान व्यवहार। इसका उदाहरण देखिए आप कि हर त्यौहार के दिन छुट्टी होती है, वो दीपावली हो, चाहे बड़ा दिन हो, चाहे ईद हो। क्यों? क्योंकि सब धर्म हमारे लिए एक से हैं। मेरी बात समझ में आई? अब इससे आपको समझ में आ गया होगा कि भारत के लिए क्या है। भारत के लिए जो है वो ये है, भारत की जो फिलॉसफी है ना धर्मनिरपेक्षता की या पंथ निरपेक्षता की, वो है सर्वधर्म समभाव, अर्थात भारत के लिए सभी धर्म समान हैं। हम किसी भी धर्म का विरोध या किसी भी धर्म का, विशेष धर्म का पक्ष नहीं लेंगे। मेरी बात समझ में आई? अर्थात हम सबसे समान निकटता और समान दूरी रखेंगे। ठीक है, तो अब आपको क्लियर हो गया होगी बात कि भारत में भारत में संवैधानिक प्रावधान है, ठीक है, साथ में भारत सर्वधर्म समभाव को मानता है, वो भारत की दर्शन है अर्थात धर्मनिरपेक्षता का, इसलिए हम पश्चिमी मॉडल से बिल्कुल अलग हैं। हाँ, चलिए आगे चलते हैं। अब एक सवाल ये है कि क्या भारत की धर्मनिरपेक्षता को चुनौतियां हैं, है ना? भारत की धर्मनिरपेक्षता को क्या चुनौतियां हैं? तो देखिए कुछ चुनौतियों का मैं वर्णन कर देता हूं। जैसे देखिए आप कि भारत में जब चुनाव का समय आता है ना, तो सिद्धांत में तो जरूर लिखा रहता है कि चुनाव में धार्मिक मुद्दे नहीं उठाए जाएंगे, लेकिन व्यवहार में आप साफ साफ देखते हो कि हमारे यहाँ की जो नेताजी होते हैं वो धर्म के नाम पे काम करना शुरू कर देते हैं, है ना। तो कहीं ना कहीं भारत की धर्मनिरपेक्षता को ये सब कमज़ोर करता है, है ना। बात समझ में आई? तो ये कहा जा सकता है कि ये भी धर्म धार्मिक सॉरी धार्मिक करो एक धर्मनिरपेक्ष के लिए चुनौती है, है ना। क्यों? क्योंकि जो भारतीय जब राजनीतिक चुनाव होते हैं तो क्या होता है, कहीं ना कहीं धर्म का प्रयोग होता है, है ना। यह देखिए आप कई सार्वजनिक जगह में जाएंगे तो पीछे भगवान जी की मूर्ति लगा लेते हैं अधिकारी अधिकारी, है ना, जिस धर्म को मानते हैं। तो अधिकारी अगर धर्म को मानता है ये गलत नहीं है, लेकिन ये उसका व्यक्तिगत मैटर है, उसको घर में पूजा पाठ करे, लेकिन बाहर उसको जो सरकारी ऑफिस है वहां पर वो नहीं करना चाहिए। कई बार आप देखो, ठीक है, जैसे अब जो इसरो के हेड थे उन्होंने पहले पूजा पाठ की, फिर यान छोड़ा, ठीक है, अंतरिक्ष यान सॉरी अंतरिक्ष के लिए। तो कहीं ना कहीं ये भी धर्मनिरपेक्ष की भावना को कमजोर करता है, क्योंकि हर बार क्या है, हम एक विशेष धर्म अर्थात बहुसंख्यक के धर्म को फॉलो कर रहे हैं। आप देखिए त्रिशूल, अस्त्र, ये सब क्या है, भारतीय दर्शन के सॉरी भारतीय धर्म से जुड़े, सॉरी भारत करो हिंदू धर्म से जुड़े हैं ना, तो कहीं ना कहीं ये भी भारतीय धर्मनिरपेक्षता को कमजोर करते हैं, है ना, ऐसा प्रतीत होता है। यदि हम इनसे भी ऊपर उठ के जाएंगे तो शायद हम धर्मनिरपेक्ष के तौर पे और मजबूत हो जाएंगे। ठीक, चलिए अब एक कुछ मुद्दे हैं, उनमें से एक मुद्दा ये है कि जैसे कि मैं बता दूं एक उदाहरण के तौर पे, आप एक कहानी देखिए ये, ठीक है, आप देख रहे होंगे यहाँ जो माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी हैं और राम मंदिर के उद्घाटन में गए थे, तो कई लोगों ने इस पे सवाल उठाए थे कि क्या भारत अब धर्मनिरपेक्ष रह गया है। तो देखिए ये सवाल वही लोग उठा सकते हैं जिनकी धर्मनिरपेक्षता में कमजोर समझ है, या ये कहा जा सकता है कि भारतीय पंथ निरपेक्षता को नहीं जानते या भारतीय धर्मनिरपेक्षता को नहीं जानते, बल्कि वो पश्चिम के मॉडल की नकल करना जानते हैं, है ना, अर्थात अंधानुकरण करना जान रहे हैं। उन्हें रियल में ये नहीं पता कि भारत में धर्मनिरपेक्षता या भारत में पंथ निरपेक्षता क्या है। आपको पता है कि भारत में धर्मनिरपेक्षता है सर्वधर्म समभाव की। और आप देखिए कि प्रधानमंत्री जी अगर अयोध्या के मामले में गए हैं तो आप देखिए यहाँ पर सिख समुदाय के संदर्भ में भी हैं। देखिए सिख समुदाय, और ये एक बोहरा समुदाय है, आप यहाँ भी देख सकते हैं, ठीक है, बोहरा समुदाय, ठीक, वहां भी वहां भी किसी, ठीक है, धार्मिक अनुष्ठान के संदर्भ में गए थे, यहाँ भी एक धार्मिक अनुष्ठान है, तो फिर हम यहाँ भी जा सकते हैं। देखिए मैं मोदी जी का समर्थक और विरोधी नहीं हूँ, ठीक है ना, मैं मतलब ना राहुल जी का ना मोदी जी का, जो भी है ठीक है, है ना, ये मेरे व्यक्तिगत विचार है, ठीक है। मैं राजनीतिक मामले में एक अध्यापक के तौर पे निरपेक्ष हूँ। मेरी बात समझ में आई? जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ या आपसे डिबेट कर रहा हूँ तो उस समय मैं राजनीतिक रूप से निरपेक्ष हूँ, अर्थात किसी भी एक विचार विचारधारा की ओर झुका हुआ नहीं हूँ। लेकिन तर्क के आधार पर आप देखिए कि हमने क्या किया, हमने सर्वधर्म, ठीक है, समभाव का पालन को फॉलो किया, जो हमारा पंथ निरपेक्षता का सिद्धांत है, जो हमारे पंथ निरपेक्षता का दर्शन है, हमने उसको किया। और आपको उदाहरण में दूं, ठीक है, जैसे कई लोगों की समझ कमजोर होती है तो धर्मनिरपेक्षता पे सवाल उठाते हैं। अब देखिए ये क्या है, ये भारतीय संविधान की कुछ फोटो है, भारतीय संविधान की। तो आप देखिए भारतीय संविधान में तो गौतम बुद्ध के चित्र का भी उल्लेख है, है ना। जो पार्ट छह है वहां देखिए, वहां पर गौतम बुद्ध का भी चित्र बना हुआ है। आप देखिए शिवाजी का भी बना हुआ है, आप देखिए अकबर का, ठीक, और दिखाता हूं, ठीक है भाई कहाँ गया। तो मेरा कहने का क्या मतलब है, ठीक, ये देखिए, ठीक है, आप देखिए कि राम जी का चित्र है, है ना, राम सीता लक्ष्मण जी भी हैं। ये कहाँ है? ये भारतीय संविधान में है, कहीं और नहीं है, ठीक है। यहाँ देखिए कृष्ण और अर्जुन का भी वर्णन है, चित्र बना हुआ है। तो अब आपके मन में सवाल होगा कि ये भारतीय संविधान में ये सब चित्र क्यों है? ये तो धार्मिक है ना, और हमारा संविधान तो धर्मनिरपेक्ष है, किसी धर्म को क्यों जगह दी? तो ये आपकी कमज़ोर समझ पे सवाल हो सकते हैं, है ना। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि हमने क्या किया, हमने सभी धर्मों को महत्व दिया, एक तो ये, और दूसरी बात, जो राम है, जो कृष्ण है, जो शिवाजी है, ठीक है, जो अकबर है, जो बुद्ध है, वो भारतीय संस्कृति का हिस्सा है, है ना। आपको याद होना चाहिए कि संस्कृति अलग होती है और धर्म अलग होता है, ठीक है। धर्म और संस्कृति दोनों अलग अलग चीज होती हैं। हम धर्मनिरपेक्ष हैं लेकिन हम संस्कृति निरपेक्ष नहीं हैं, है ना। अब आपके मन में सवाल होगा कि संस्कृति क्या होती है, तो एक उदाहरण देख लीजिए कि जम्मू कश्मीर में देख लीजिए, जम्मू कश्मीर में जो हिंदू होगा, जो मुस्लिम होगा, उनके धर्म तो अलग अलग है, पर आप देखिए उनकी वेशभूषा, ठीक है, उनकी बोली, उनके वैल्यू सिस्टम एक होंगे, उनका खान पान एक होगा। क्यों? क्योंकि संस्कृति एक है, है ना। वैसे ही आप देख लो कि पश्चिम बंगाल में, ठीक है, मुस्लिम भी होगा, हिंदू भी होगा, लेकिन दोनों क्या बोलते हैं, बांग्ला भाषा बोलते हैं, दोनों एक सा पहनावा होगा, दोनों का खान पीन एक होगा। क्यों? क्योंकि उनका कल्चर एक है। तो धर्म अलग अलग होगा पर कल्चर एक होगा। वैसे ही पूरे भारत का भी एक कल्चर है जिसे बोलते हैं भारतीय संस्कृति, है ना। जैसे वासुदेव कुटुंबकम, अतिथि देवो भवा, सर्वधर्म समभाव, यही सब हमारा क्या है, हमारी संस्कृति है। मेरी बात समझ में आई? तो इस तरह आप कह सकते हो कि ये संस्कृति के हिस्से हैं। हम इनको जब संकीर्ण भाव से देखते हैं तो हमें राम एक धार्मिक व्यक्ति दिखने लगते हैं, लेकिन जब हम इसे ब्रॉडर एस्पेक्ट में देखते हैं तो एक संस्कृति का भाव दिखता है हमें, है ना। तो इसलिए कह सकते हो कि इन्हें संविधान में जगह दी गई है। तो अब मुझे उम्मीद है कि आप कभी भी जब धर्मनिरपेक्षता के बारे में सुनोगे, पढ़ोगे, चर्चा करोगे, तो ये जरूर स्पष्ट करोगे कि भारतीय धर्मनिरपेक्षता पाश्चात्य मॉडल से कैसे अलग है और हम धर्मनिरपेक्ष हैं कि नहीं है। मन में एक सवाल ये आता है कि यदि धर्मनिरपेक्ष के मामलों में कहीं कमज़ोर हैं, जैसे मैंने आपको चुनावी मुद्दा बताया, ठीक है, जैसे मैंने आपको कई ये बताया कि अधिकारी के पीछे फोटो लगी हो, या फिर मैंने बताया कि इसरो में पूजा हो रही हो, या अस्त्र अस्त्र का नाम, तो इनका कैसे समाधान होना चाहिए, है ना। तो देखिए, मैं इसके लिए यही कहूँगा कि जितनी ज़्यादा हमारी शिक्षा वैज्ञानिक शिक्षा का बढ़ावा देंगे, या हम कहेंगे वैज्ञानिक मनोवृत्ति को, जो कि हमारे डी सॉरी हमारी ड्यूटी भी है, संवैधानिक कर्तव्य भी है हमारा कि हमें क्या अपनी वैज्ञानिक मनोवृत्ति को बढ़ावा देना होगा, है ना। वो कैसे आएगा? वो शिक्षा से आएगा। तो जितनी शिक्षा बढ़ेगी, शिक्षा की गुणवत्ता, है ना, जितनी शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ेगी। अब शिक्षा का मतलब ये नहीं होता कि रट लिया, एजुकेशन का रियल मतलब होता है आपके अंदर एक समझ विकसित करना। और जब आपके अंदर वैज्ञानिक वैज्ञानिक समझ विकसित होगी तो क्या होगा, फिर आप समझ जाओगे कि धर्मनिरपेक्षता क्या होता है। और जैसे जैसे व्यक्ति के अंदर उसकी दिमाग की बत्ती जलती है, अर्थात उसके अंदर शिक्षा या विज्ञान का महत्व बढ़ता है, तो धर्म का प्रभाव जानने लगता है क्या होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि धर्म बुरा है, आपका धर्म है, आपका वो व्यक्तिगत मैटर है, है ना। आपको धर्म कैसा लगता है ये आप मानिए, उसका आप आचरण करिए, लेकिन उसको थोपना उचित नहीं है, ठीक। तो चलिए, आज की क्लास बहुत शानदार रही, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, ठीक है। और कोई भी सवाल हो इसको लेकर आपके मन में तो आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक। धन्यवाद।